हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। डॉक्टर Jaishankar सर उन सब पॉलिटिशियंस में से हैं जिनका ऑल अक्रॉस पार्टीज काफ़ी अच्छा रिस्पेक्ट है। ना कि इनका रिस्पेक्ट ऑल अक्रॉस पार्टीज है, बल्कि Bharat में भी खास करके जो पढ़े लिखे तबका है उनके बीच में भी इनका रिस्पेक्ट काफ़ी है और लगभग हम कह सकते हैं कि सभी को इनके काम को काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं। इसी बीच डॉक्टर Jaishankar सर एक इवेंट में थे जहां पे वो नेहरू जी के बारे में कहते हैं कि उनका सोच काफ़ी आइडियलिस्टिक था। कहने का मतलब है कि रियलिटी से दूर रह के सोचते थे। वहीं पे डॉक्टर Jaishankar सर का ये मानना है कि हमारे पटेल जी काफी realistic अप्रोच के थे। हालांकि मेरा ऐसा व्यक्तिगत मानना है कि चाहे वो पटेल जी हो गए, चाहे वो नेहरू जी हो गए, इन दोनों का Bharat के लिए बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है और इस चीज से हम इनकार नहीं कर सकते हैं। साथ में डॉक्टर Jaishankar सर ने यह भी फोकस किया कि 2014 के बाद Bharat line of actual control के आसपास बढ़ चढ़कर Infrastructure development किया है। उसके बाद डॉक्टर Jaishankar सर हिस्ट्री में दोहराए कुछ मिस्टेक्स का भी जिक्र करते हैं, जिसके बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। जैसा कि हम सभी को पता है कि कश्मीर का कुछ हिस्सा वो पाकिस्तान के पास है, जिसको कि हम कहते हैं पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, और ये हिस्सा China के पास है जिसको हम कहते हैं अक्साई चिन। ये हिस्सा हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक 1950 से China के पास ही था और 1962 का वॉर के बाद China इसको ऑफिशियली अपना एरिया में डिक्लेयर कर देता है। अब क्योंकि 1947 में Bharat को आज़ादी मिली थी, इसलिए उसके पहले जितने भी जो बॉर्डर्स बनाए गए थे China के साथ में, वो ब्रिटिशर्स ने बनाए थे और अपने हिसाब से बनाए थे। और उसके बाद 1950s के आसपास से ही China उन सभी एग्रीमेंट्स को मानने से इनकार करना शुरू कर देता है जो एग्रीमेंट्स ब्रिटिशर्स के द्वारा बनाया गया था। एज अ रिजल्ट Bharat और China के बीच में आज भी कोई स्ट्रिक्ट या स्पेसिफिक बॉर्डर नहीं है, इसीलिए हम लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहते हैं। China कुछ और क्लेम करता है, Bharat कुछ और क्लेम करता है, और एज अ रिजल्ट Bharat और China के बीच में रिलेशन इतने खराब हो जाते हैं कि 1962 में वॉर हो जाता है Bharat और China के बीच में। अगर हम 1962 का वॉर को बहुत ही न्यूट्रल तरीके से पढ़ेंगे तो कुछ पॉइंट्स है या कुछ फैक्ट्स है जो हमें मानना पड़ेगा। सबसे पहली बात कि हाँ, इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी China का जो माइंडसेट है, जो इनका अप्रोच है, उनको वो समझ नहीं पाए थे। और सरदार पटेल हो गए या इनके जैसे और भी जो उस वक्त के लीडर्स थे, उन सभी ने China का जो एक्टिविटी था उसको लेके पंडित जवाहरलाल नेहरू को मल्टीपल वार्निंग्स दिए गए थे। लेकिन हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट सभी वार्निंग्स को हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने इनकार कर दिया था। एज अ रिजल्ट आज जिसको हम लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहते हैं, उस आसपास के रीजन में China बढ़ चढ़कर अपने Infrastructure development को कर रहा था। कहने का मतलब है कि उनका जो डेवलपमेंट था वो हमारे डेवलपमेंट से कहीं आगे था। इसके अलावा भी कुछ फैक्ट्स ये भी हैं कि भले हमारे पास Infrastructure development नहीं था, लेकिन जो भी हमारे उस वक्त के फोर्सेस थे वो काफ़ी दिलेरी से लड़े थे। और उसके बाद पूरे वॉर में जो एक प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होता है उसका भी काफ़ी कमी देखा गया था। बहुत सारे मिलिट्री वेटरन्स ये मानते हैं कि अगर सिर्फ हमें हमारे फोर्सेस को प्रॉपर इक्विपमेंट्स मिलते हैं, प्रॉपर वेपन्स मिलते हैं, तो चाहे China का जितना मर्जी उतना Infrastructure उनका अच्छा होता या था, उसके बावजूद China हमसे हार जाता या एटलीस्ट जो हमारा एरिया था उसको हम लूज नहीं करते। और उसके बाद हम एक बहुत ही बड़ा चीज को मिस कर देते हैं, वो ये कर देते हैं कि माओ जेडोंग का China में जो पॉपुलैरिटी था वो काफी घट जाता है, क्योंकि 1950s के आसपास में Bharat और China का जो इकोनॉमिक कंडीशन था वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम था। इसी बीच माओ जेडोंग के द्वारा कुछ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स किए जाते हैं जो कि कंप्लीट तरीके से एक डिजास्टर होता है। माओ जेडोंग सोच रहे थे कि वो बढ़ चढ़कर China में इंडस्ट्रियलाइजेशन को करेंगे। एज ए रिजल्ट ये होता है कि पूरे China में भुखमरी सा सिचुएशन हो जाता है और लगभग लगभग ये माना जाता है कि कुछ 17 से 45 मिलियन लोगों की इसमें जान जाती है। एक मिलियन में 10 लाख होता है तो आप सिंपल कैलकुलेशन कर ले तो आपको समझ में आ जाएगा। तो इसी बीच कहीं ना कहीं क्योंकि माओ जेडोंग का जो ग्रिप था वो China में लूज हो रहा था, तो उनको दोबारा से अपने पॉपुलैरिटी को गेन करना था। एज ए रिजल्ट बहुत बार वॉर सिर्फ इसलिए लड़ा जाता है क्योंकि असल मुद्दा से भटकाया जाए और कहीं ना कहीं जो देशवासी हैं उनके अंदर नेशनलिज्म का फीलिंग्स को डाला जाए। तो बहुत बड़ा तबका ये भी मानता है कि माओ जेडोंग के द्वारा जो 1962 में अटैक किया गया था वो एक बहुत ही सोच समझ के अटैक किया गया था, जिसका कि Bharat से कम रिलेशन था, लेकिन माओ जेडोंग का खुद के China से या खुद के उनका जो पॉलिटिकल रीजन था वो ज्यादा था। उसके बाद 1962 का ये वही दौर था जब क्यूबन मिसाइल क्राइसिस भी हो रखा था। तो इन अ वे यूएसएसआर, यूएसए, ये दोनों देश आपस में इतना ज्यादा क्लोज टू वॉर हो गए थे कि हम कह सकते हैं कि दुनिया ऑलमोस्ट न्यूक्लियर वॉर के आसपास आके पहुंच गया था। तो ये शायद एक बेस्ट मौका था कि जब China Bharat में अटैक करता और किया भी, और दोबारा से माओ जेडोंग अपने आप को अपने देश में as an strong leader present कर सकते थे, और एग्जैक्टली हुआ भी कुछ ऐसा ही। सो Bharat और China में 2013 और 2014 में दो इंपॉर्टेंट घटना घटे। एक तो 2013 में प्रेसिडेंट बनते हैं शी जिन China के, और दूसरी बात 2014 में बनते हैं Bharat के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। और जो एनालिस्ट है उनका ये मानना है कि चाहे वो शी जिन हो गए चाहे वो नरेंद्र मोदी हो गए, ये अपने देश में तो अपने आप को स्ट्रांग दिखाना ही चाहते हैं, उसके साथ ये दोनों लीडर्स अपने आप को एज एन ग्लोबल लीडर भी प्रेजेंट करना चाहते हैं। तो इसका ये मतलब होता है कि इनके जो भी स्टैंड्स होंगे वो कहीं से भी वो अपने आप को कभी भी कमजोर नहीं दिखाएंगे। इसलिए जब तक कि Bharat में पीएम मोदी रहेंगे और वहां पे China में प्रेसिडेंट शी रहेंगे, तब तक Bharat और China के बीच में ये जो एग्रेसिव बिहेवियर है ये कंटिन्यू ही रहेगा। और हम बहुत हद तक हम ये कह सकते हैं कि जो टेंशन है वो कम तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। भले पब्लिक डोमेन से ये न्यूज़ कुछ दिनों के लिए बाहर हो जाए या उसको बाहर कर दिया जाए, लेकिन जो टेंशन है वो घटता हुआ नहीं दिख रहा। और उसके बाद से 2014 से सच में जो हमारे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के आसपास का एरिया है वहां पे बढ़ चढ़कर Infrastructure development हुआ है। यहाँ पे हमें दो बातों का ध्यान रखना है। एक तो नो डाउट जो China का Infrastructure development है एज कंपेयर टू इंडिया वो ज्यादा अच्छा है, लेकिन जितना कम समय में Bharat ने अपने Infrastructure development को बढ़ाया है वो कहीं से कम नहीं है। कहने का मतलब है कि ऑल वेदर रोड, टनल्स वगैरह को बनाना, ऑलमोस्ट लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का यूज करना, ड्रोन्स का यूज करना, रडार सिस्टम का यूज करना, तो हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि Bharat और China के बीच में अगर एलएसी रीजन के आसपास अगर, अगर किसी भी तरीके का एग्रेशन होता है तो हमारे इंडियन फोर्सेस सक्षम है उस टेंशन से निपटने के लिए। एज अ रिजल्ट हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 20 से 25 rounds of high level conversation हो गए हैं Bharat और China के बीच में, लेकिन अभी भी टेंशन रिजॉल्व नहीं हुआ है। ये भी बता रहा है कि ना ही तो China अपने आप को पीछे करना चाहता है, ना ही तो अपने आप को Bharat पीछे करना चाहता है। कहीं ना कहीं Bharat को पता है कि वो China से लड़ सकता है, इसलिए Bharat अपना पैर पीछे नहीं कर रहा। तो geopolitics में एक स्टेटमेंट का मल्टीपल मतलब होते हैं और बहुत सारे एक्सपर्ट्स का ये भी मानना है कि जो हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे उनका जो स्टैंड था China को लेके वो काफी सॉफ्ट था, लेकिन उसी वक्त या उसी टाइम पीरियड के आसपास बहुत सारे ऐसे लीडर्स भी थे जिनको कि जो China का जो बिहेवियर था वो सही नहीं लग रहा था और मल्टीपल ऐसे नोटिफिकेशंस कह लें या इंफॉर्मेशन कह लें वो दिया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू और उनके टीम को। लेकिन हम कह सकते हैं कि उन सभी विचारों को पंडित जवाहरलाल नेहरू और उनके टीम ने रिजेक्ट कर दिया था। और उसके बाद जिस तरीके से गालवान में क्लैश होता है और उसके बाद Bharat में बढ़ चढ़ के जो चाइनीज प्रोडक्ट्स हैं उसका बॉयकॉट होता है और उसके बाद बहुत सारे ऐसे चीज़ों का जो मैन्युफैक्चरिंग है वो Bharat में होना शुरू हो गया या एटलीस्ट हम स्टेप लिए। अभी भी अगर आप Bharat और China के बीच में व्यापार देखेंगे तो वो बहुत ही बड़ा एक डेफिसिट है, लेकिन फिर भी हम कह सकते हैं कि जो हमारा अप्रोच 2014 के पहले हुआ करता था और जो हमारा अप्रोच अभी है, इन दोनों अप्रोच में काफी बड़ा एक डिफरेंस हम नोटिस कर सकते हैं। और अगर Bharat और China के बीच में मल्टीपल राउंड्स ऑफ कॉन्वर्सेशन हो रहे हैं तो ये भी बता रहा है कि Bharat कहीं ना कहीं केपेबल है चाइनीज एग्रेशन को हैंडल करने के लिए। उसके बाद जैसे कि बीते कुछ सालों में यूएसए क्लोज आया है Bharat के, जापान क्लोज आया है Bharat के, तो अगर आप यूएस की बात करें या, या तो अगर आप जापान की बात करें तो इन दोनों देशों का जो रिलेशन है वो China के साथ अच्छा नहीं है। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि Bharat उन सब देशों के क्लोज आया है जिनका रिलेशन China के साथ अच्छा नहीं है। उसके बाद जब से इसराइल और हमास के बीच में वॉर शुरू हुआ है, इसी बीच में जो सोमालियन पायरेट्स थे उन लोगों ने बढ़ चढ़कर इंडियन ओशन में जो कार्गो शिप्स होते हैं उसके ऊपर अटैक किया गया। लेकिन इन रिटेलिएशन हमारे जो इंडियन नेवी हैं और भी अलग-अलग फोर्सेस जिस तरीके से ऑलमोस्ट सभी जो पायरेसी का एक्टिविटीज था उसको डिफ्यूज किया, तो ये भी बताता है कि किस तरीके से इंडियन नेवी या हमारे ऑल टुगेदर अलग-अलग फोर्सेस केपेबल हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.